तो मेरे प्यारे साथियों, आज के इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही ज़रूरी अपडेट बताने के लिए मैं आपके पास आ चुका हूँ। जितने भी बिहार स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत यहाँ पर नौकरी कर रहे हैं, चाहे वो ANM वाले कैंडिडेट हो, ANM को मैं सबसे ज़्यादा कहना चाहूँगा क्योंकि अभी ANM की संख्या बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर अभी ये ज्वाइनिंग किए हैं। इसके अलावे जो यहाँ पर जो ज्वाइनिंग किए हैं काउंसलर है, उसके अलावे जो भी यहाँ पर नौकरी कर रहे हैं, यहाँ पे करने वाले हैं, सभी के लिए मैं आपको ज़रूरी सूचना दिखा देते हैं, क्योंकि अगर आपको नौकरी करना है तो देखना ही होगा और इसे समझना ही होगा बिल्कुल रूप से, क्योंकि अभी का जो मैं आपको जानकारी दूंगा आप लोग भी चौंक जाइएगा। चलिए हम आपको डायरेक्ट ऑफिशियल notice पर लेकर चलते हैं और उसी ऑफिशियल notice पर से पूरे डिटेल्स जानकारी हम आपको दिखा देते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, ऑफिशियल notice पर तो आ चुका हूं, लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको स्वास्थ्य विभाग से रिलेटेड एक छोटी सी भी जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हर एक जानकारी सबसे पहले आपके पास हम पहुंचाते रहेंगे। चलिए ये जो जानकारी है आप लोग को हम दिखा देते हैं डिटेल्स में, आप यहां से देख सकते हो। आपको बता दूं कि दिनांक 13 जनवरी 2023 की डेट में दिनांक शुक्रवार को माननीय मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में कैबिनेट में बैठक हुआ था। कैबिनेट बैठक हुआ था। अब इस कैबिनेट बैठक में बहुत सारे विभाग के लिए अलग-अलग डिसीजन लिए गए हैं, लेकिन हम आपको स्वास्थ्य विभाग के लिए जो जानकारी यहाँ पर आ रही है उसके बारे में दिखा दूं और आपको यहाँ पर सतर्क होने की पूरी ज़रूरत है। यहाँ से आप लोग देखते जाइए, सीरियल नंबर 23 से 23 नंबर से इसमें लिखा हुआ है, स्वास्थ्य विभाग राज्य के अंतर्गत विभिन्न स्वास्थ्य संस्थानों में विगत 5 वर्षों से अधिक अवधि से लगातार अनधिकृत रूप से अनुपस्थित चिकित्सा पदाधिकारियों को सरकारी सेवा से बर्खास्त करने के संबंध में। यानी कि आपने ऊपर में ही देख लिया कि बिहार स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत जितने भी स्वास्थ्य संस्थान हैं, जितने भी सरकारी हॉस्पिटल है, उस हॉस्पिटल में 5 वर्षों से जो यहाँ पर डॉक्टर्स पदाधिकारी जो भी यहाँ पर अनुपस्थित हैं, अब्सेंट है, उन सभी को सरकारी सेवा से नौकरी से बर्खास्त कर दिए गए हैं। साथ ही इसी तरह से अगर आप लोग यहाँ पर देखिएगा 24 नंबर में तो यही होगा बर्खास्त करने के संबंध में, 25 नंबर में बर्खास्त करने के संबंध में, नीचे मैं आपको लेकर चलूँगा लगातार यहाँ पर 27 नंबर में बर्खास्त करने के संबंध में, 28 नंबर में देखिएगा तो आपको बर्खास्त करने के संबंध में, 26 में बर्खास्त करने के संबंध में, यानी कि बहुत सारे यहाँ पर डॉक्टर्स को जितने भी चिकित्सा पदाधिकारी थे जो जो यहाँ पर एब्सेंट थे, लगभग बहुत सारे को यहाँ पर बर्खास्त कर दिए गए हैं। आप लोग लगातार सीरियल नंबर देख सकते हो, सीरियल नंबर 40 तक है, यानी कि इस बार जो लगातार यहाँ पर जो अब्सेंट रह रहे हैं डायरेक्ट बर्खास्त किए जा रहे हैं। इसीलिए मैं जितने भी यहाँ पर ANM की सिस्टर खास करके नई नई हो, आप लोग ज्वाइनिंग किए हो, सारे कैंडिडेट अच्छे से जॉब करिएगा, अब्सेंट नहीं होइएगा। अगर आपको छुट्टी में जाना होगा तो छुट्टी ले करके आप अपना लीव ले करके तभी जाइएगा, जिससे कि आपकी जो नौकरी है वो आपकी बचे रहेंगे। इसके अलावा जितने भी पोस्ट पर यहाँ पर नौकरी कर रहे हैं, क्योंकि इस बार स्वास्थ्य मंत्री हमारे जो माननीय स्वास्थ्य मंत्री है लगातार यहाँ पर ऑन the spot checking कर रहे हैं, सारा चीज़ अच्छी तरीके से कर रहे हैं, इसीलिए। और वैसे भी स्वास्थ्य विभाग में आप लोगों के सहयोग से ही चल रहे हैं, तो थोड़ा सा कोऑपरेट करके बिहार को बढ़ाने का कार्य हम लोग करेंगे। तो यही जानकारी देना था कि आप लोग देख लीजिए, लगातार कैबिनेट में बैठक हो रही है। पिछले बैठक में भी कुछ डॉक्टर्स को यहाँ पर निर्देश दिया गया था और उनमें से बहुत सारे को सुधार हुआ था, लेकिन जो जो यहाँ पर अनुपस्थित रहे सबको यहाँ से बर्खास्त कर दिए गए हैं। तो यही जानकारी देना था। जानकारी आपको मिल गया होगा कि आखिर मैं कहना क्या चाहता हूँ और आप लोग किस तरह से यहाँ पर बिहार में स्वास्थ्य विभाग में जॉब कर रहे हैं या कर रही हो, तो आप लोग को लगातार सेवा में बने रहना है। चलिए, बिहार स्वास्थ्य विभाग से रिलेटेड कोई और खास जानकारी आते हैं तो सबसे पहले मैं आपको अपडेट दे दूंगा। आज की इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन करिए, वहां से भी डायरेक्ट हमसे कोई भी प्रश्न पूछ सकते हो। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।